हेलो फ्रेंड्स, आज के हमारे इस वीडियो में हम आफ्टर लाइफ मूवी की स्टोरी एक्सप्लेन करेंगे। मूवी शुरू होती है और हम एलियट नाम के आदमी को देखते हैं जो मरे हुए ह्यूमंस के डेड बॉडी को फ्यूनरल के लिए तैयार करता है। इस वक्त भी वो एक बूढ़े आदमी के डेड बॉडी को तैयार कर रहा होता है। इसके बाद हम एना नाम की लड़की को देखते हैं जो अपने बॉयफ्रेंड पॉल के साथ इंटीमेट हो रही होती है, पर उसे इसमें मजा नहीं आ रहा होता है और वो काफी ज्यादा परेशान होती है। तो पॉल उससे परेशानी का कारण पूछता है, पर एना उसे कुछ नहीं बताती है। इसके बाद दोनों तैयार होते हैं और अपने अपने काम पर जाने के लिए निकलते हैं। पॉल एक लॉयर था और एना एक स्कूल टीचर थी। एना जब स्कूल में पहुंचती है तो देखती है कि दो लड़के जैक नाम के लड़के को परेशान कर रहे होते हैं। तो एना उन दोनों लड़कों को डांट के भगा देती है। फिर वो क्लासरूम में जाती है, पर वो अब भी परेशान होती है। वो अपनी मेडिसिन लेती है और पियानो टीचर के फ्यूनरल पे जाने के लिए निकलती है। वो जब जा रही होती है तभी अचानक से हॉल की लाइट एक एक करके बंद होने लगती है। इससे एना डर जाती है और भागने लगती है, पर उसके बाहर निकलने से पहले सारी लाइट बंद हो जाती है। पर तभी जैक आकर सारी लाइट को ऑन कर देता है। तब एना उसके पास जाती है और उसी के साथ स्कूल से बाहर निकलती है। इसके बाद एना पियानो टीचर के फ्यूनरल पर जाती है और ये उसी ओल्ड मैन की डेड बॉडी होती है जिसे मूवी के स्टार्ट में एलियट तैयार कर रहा था। यहीं पर हम एलियट को भी देखते हैं जो कि ओल्ड मैन के वाइफ से बात करता है। यहाँ पर एना जब डेड बॉडी के पास जाती है तब उसे उसके होठ हिलते हुए नजर आते हैं। ये देख के वो डर जाती है, पर इसके बारे में वो किसी को भी नहीं बताती है और अपना वहम मानकर वहां से निकल जाती है। तभी हम एलियट को देखते हैं जो कि एना को जाते हुए काफी अजीब तरीके से देख रहा होता है। अगले सीन में हम एना और पॉल को देखते हैं जो कि साथ में डिनर पे गए होते हैं। यहाँ पर पॉल एना को बताता है कि उसे काम के सिलसिले में शिकागो जाके रहना होगा। ये सुनते ही एना भड़क जाती है क्योंकि उसे लगता है कि पॉल अब उसे छोड़ देगा, पर पॉल का ऐसा कोई प्लान नहीं था। वो तो इसके बाद एना को शादी के लिए प्रपोज करने वाला था। इस बात को लेकर उनके बीच लड़ाई हो जाती है और एना रोते हुए वहां से चली जाती है। वो घर जा रही होती है तभी पीछे से एक व्हाइट वैन आती है और हॉर्न बजाने लगती है, जिससे एना और परेशान हो जाती है और कार को और तेजी से भगाने लगती है। फिर सीन यहीं पर कट होता है और हम एलियट को देखते हैं जिसके सामने एना बेहोश पड़ी होती है। उसे जब होश आता है तो वो एलियट से पूछती है कि मैं कहाँ पर हूँ। तब एलियट उसे बताता है कि तुम्हारे कार का एक्सीडेंट हो गया था और उस एक्सीडेंट में तुम मर चुकी हो। उसकी बातों पर एना को विश्वास नहीं होता है तो एलियट उसे उसकी डेथ सर्टिफिकेट दिखाता है। इसके बाद एना अपने शरीर को हिलाने की बहुत कोशिश करती है पर वो हिला नहीं पाती है। दूसरी तरफ पॉल जब सो के उठता है तो पिछली रात हुए एना के साथ झगड़े के बारे में सोच के उसे बहुत बुरा लगता है। साथ ही उसे एना के कॉल न आने का भी फिक्र होता है, इसलिए वो एना को कॉल करता है पर फोन एलियट के पास होता है तो वो कॉल नहीं उठाता है। लेकिन पॉल के भेजे सभी वॉइस मेल को सुनता है और फोन को एक पैकेट में डालकर बंद कर देता है। वो उसे एक लॉकर में बंद कर देता है जिसमें उसी के जैसे और भी कई सारे पैकेट रखे होते हैं। दूसरी तरफ पॉल एना से मिलने उसके स्कूल में जाता है। वहां उसे पता चलता है कि एना आज स्कूल नहीं आई है। फिर वो एना के घर जाता है जहां एना की माँ उसे बताती है कि पिछली रात एना की कार एक्सीडेंट में मौत हो गई। ये जान के पॉल को काफी दुख होता है और वो रोने लगता है। तो वही एना की माँ उसके मौत का जिम्मेदार पॉल को ही मान रही थी। उधर एना को अब भी लग रहा था कि वो जिंदा है, इसलिए वो एलियट से रिक्वेस्ट कर रही थी कि मुझे जाने दो, पर एलियट उसकी बातें नहीं सुनता है और उसके घाव पर टाका मारता है। फिर वो उसे इंजेक्शन देता है जिसके बारे में एना उससे पूछती है तो एलियट उसे बताता है कि इससे तुम्हारे मसल्स रिलैक्स हो जाएंगे। इसके कुछ देर के बाद हम देखते हैं कि एना इस बार अपने शरीर को हिला पा रही थी तो वो सबसे पहले अपने पल्स को चेक करती है, पर उस इंजेक्शन की वजह से इसे कुछ भी महसूस नहीं हो रहा था।
उसी वक्त बाहर पॉल आ जाता है। वो एलियट से कहता है मुझे एना की डेड बॉडी देखनी है, पर एलियट उसे साफ मना कर देता है। वो कहता है एना का कोई रिश्तेदार ही उसे देख सकता है। पॉल का एना से अभी तक शादी नहीं हुआ था, इसलिए वो उसे देखने नहीं देता है। इस बात को लेकर इन दोनों में बहस हो जाती है, जिसकी आवाज एना सुन लेती है और वो पॉल को आवाज लगाने लगती है, पर उसकी आवाज पॉल तक नहीं पहुंचती है। वहीं पॉल यहाँ से सीधा पुलिस स्टेशन जाती है, जहाँ उसका एक ऑफिसर दोस्त होता है, तो वो उससे मदद मांगता है और एक बार एना की बॉडी दिखाने के लिए कहता है और ऑफिसर उसे साफ मना कर देता है। वो कहता है एलियट जो कह रहा है वो नियम के मुताबिक है और एना की डेड बॉडी को देखने के लिए तुम्हें फ्यूनरल तक का वेट करना होगा। दूसरी तरफ पॉल के जाने के बाद एलियट एना के पास जाता है, जहां वो एना से कहता है कि तुम्हें दुनिया के सभी मोह माया को त्याग देना होगा, नहीं तो तुम्हारे आत्मा को शांति नहीं मिलेगी। जिसके बाद एना उसे पूछती है अगर मैं मर चुकी हूँ तो तुम मुझसे बातें कैसे कर रहे हो। तब एलियट उसे बताता है कि मेरे पास एक ऐसी पावर है जिससे मैं मरे हुए लोगों से बात कर पाता हूँ। इसके बाद एलियट उससे पूछता है तुम फिर से जिंदा क्यों होना चाहती हो, क्योंकि जब तुम जिंदा थी तब अपनी जिंदगी से बिल्कुल भी खुश नहीं थी। उसकी बातें सुनते ही एना रियलाइज करती है कि एलियट ने जो कहा है वो बिल्कुल ही सच है, क्योंकि उसने कभी भी अपने लाइफ को वैल्यू नहीं दिया है। और ये सोचते ही वो लेट जाती है। फिर जब उसकी आंखें खुलती है तो वो एक बूढ़े औरत को अपने सामने खड़ा देखती है, जिसकी डेड बॉडी को उसने कुछ देर पहले देखा था। वो एना से कहती है तुम अभी इसके लिए तैयार नहीं हो। और तभी पास का एक दरवाजा खुल जाता है, जिसके अंदर जाते ही उसके पीछे से एक बच्ची का भूत आता है, जो कि असल में एना की ही बचपन का रूप होता है। वो एना से कहती है तुम अब मर चुकी हो और तुम्हारी जिंदगी तुम्हें वापस कभी नहीं मिलेगी। इतने में ही एना की आंख खुल जाती है और हम समझ पाते हैं कि ये उसका सपना था। इसके बाद एना सोचती है अगर वो मर चुकी है तो उसे सपने क्यों आ रहे हैं, और यही बात उसे काफी परेशान लगने लगती है। इसी वजह से वो वहाँ के सारे सामानों को तोड़ने लगती है। कुछ देर के बाद एलियट वहाँ पर एना के फ्यूनरल का ड्रेस लेके आता है, जिसे एना की मॉम ने भेजा था। वो सामानों को टूटा फूटा देखकर फिर से एना को एक बार समझाने लगता है। इसी दौरान एना एलियट को अपने बातों में उलझाकर उसके पॉकेट से सारी चाबियों को निकाल लेती है। और जब एलियट यहाँ से जाता है तब एना बेसमेंट से निकलकर ऊपर आ जाती है। वहीं एलियट जब पेट्रोल पंप पर अपनी गाड़ी को रोकता है तब उसे पता चलता है कि एना ने चाबियों को निकाल लिया है, इसलिए वो जल्दी से वहां वापस आता है। तब एना उसे देखकर एक कमरे में जाकर छिप जाती है। फिर वो वहां पर एक टेलीफोन से पॉल को कॉल करती है और उसे बताती है कि मैं अभी जिंदा हूँ। वहीं पॉल को भी उसकी आवाज सुनाई दे रही होती है, पर उसे लगता है कि कोई एना का नाम लेकर उसे परेशान कर रहा है, इसलिए वो कॉल कट कर देता है। तभी एना को एलियट ढूंढ लेता है और उसे यकीन दिलाने के लिए कि वो मर चुका है वो उसे शीशे के सामने खड़ा कर देता है, जहां वो देखती है कि वो किसी लाश की तरह पूरी तरह से सफेद हो गई है और ये देखकर उसे अपने मौत पर यकीन हो जाता है। इसके बाद वो आंख बंद करके गहरी सांस भरती है, तभी उसके भाप का निशान शीशे पर पड़ जाता है, लेकिन एलियट उसे साफ कर देता है। पर ये सारी चीज बाहर खड़ा होकर एना का स्टूडेंट जैक देख रहा होता है और वो एना को जिंदा देखकर हैरान हो जाता है। फिर जब पॉल अगले दिन एना के कुछ सामानों को लेने के लिए स्कूल में जाता है तब जैक उसे बताता है कि मैंने पिछली रात एना के फ्यूनरल हाउस में एलियट के साथ रेड ड्रेस में देखा था, पर पॉल उसकी बातों पर विश्वास नहीं करता है। उधर फ्यूनरल हाउस में एक और लाश आ जाती है जो कि एक पुलिस ऑफिसर का भाई होता है। इसलिए ऑफिसर उसे देखने के लिए आता है, पर तभी वो एना की डेड बॉडी को हिलते हुए देखता है और जैसे ही एलियट वहां से जाता है वो एना के पल्स को चेक करता है, पर उससे कोई भी हरकत नहीं नजर आती है। वही पॉल जब स्कूल से जा रहा होता है तब उसे रास्ते में एक दुकान में वही लाल ड्रेस दिखाई देती है, जिसे देखकर उसे याद आ जाता है कि उस दिन एना ने इसी तरह की ड्रेस पहनी थी और ऐसे ही ड्रेस के बारे में जैक भी उसे बता रहा था। इसलिए वो फ्यूनरल हाउस के बेसमेंट के दरवाजे के पास जाकर एना को पुकारने लगता है। उसकी आवाज एना को भी सुनाई देती है, पर अब उसे लगने लगा था कि वो मर चुकी है और उसकी आवाज पॉल को सुनाई नहीं देगी, इसलिए वो कुछ नहीं बोलती है। बाहर आकर पॉल एलियट से जैक के बारे में बोलता है कि कल उसने एना को यहाँ पर देखा था। इस बात पर एलियट कहता है कि वो तो बच्चा है और बच्चे हमेशा ऐसी बातें बनाते रहते हैं, लेकिन पॉल को एलियट की बातों पर यकीन नहीं हो रहा था और उसे अब भी लग रहा था कि पॉल जिंदा है। इसलिए वो पुलिस स्टेशन पर जाता है और अपने दोस्त को बोलता है कि मुझे लगता है कि एना जिंदा है, इसलिए हमें एक बार फ्यूनरल हाउस की तलाशी लेनी चाहिए। पर ऑफिसर उसे एना के डेथ सर्टिफिकेट दिखाता है और कहता है कि डॉक्टर ने उसे मरा हुआ घोषित किया है। इस पर पॉल कहता है कि आज मार्केट में ऐसी दवाइयां मौजूद है जिससे पल्स को इतना स्लो किया जा सकता है जिससे कि कोई भी मरा हुआ लगने लगे। यहाँ पर वो पुलिस वाला भी होता है जो कि अपने भाई को फ्यूनरल हाउस में देखने के लिए गया था। वो बताता है कि मैंने एना की पल्स चेक की थी, वो सच में मर चुकी है। दूसरी तरफ हम जैक को फ्यूनरल हाउस के पास देखते हैं, जहाँ एलियट उसे सवाल करता है कि क्या तुमने कल रात एना को देखा था? तो जैक कहता है हाँ। तब एलियट उसे कहता है तुम्हारे पास भी आत्माओं को देखने और सुनने की ताकत है, मैं अपने इस पावर को आत्माओं को मुक्ति देने में यूज करता हूँ। यहाँ पर एलियट जैक से वादा करता है कि मैं तुम्हें इस बारे में सब कुछ बता दूंगा। यहाँ से एलियट एना के पास जाता है और उसे फ्यूनरल के लिए तैयार करता है, जहाँ वो एना से पूछता है अगर तुम्हें जिंदगी जीने का ठीक से मौका दिया जाए तो क्या तुम उसे ठीक से जियोगी। दरअसल यहाँ पर एलियट उसे जीने का एक और मौका दे रहा था। ये जान के एना पहले तो बहुत खुश होती है, पर जैसे ही वो दरवाजे के पास जाती है वो देखती है कि उसे फिर से वही बेकार जिंदगी जीनी होगी जिसमें कोई भी उसकी परवाह नहीं करता है। तब एलियट उसे कहता है मुझे लगा था तुम औरों से अलग हो, पर तुम भी औरों की तरह ही हो, तुम सभी को मौत से नहीं बल्कि जिंदगी से डर लगता है। अगले सीन में हम एलियट को एना को दफनाने के लिए गड्ढा खोदते हुए देखते हैं, जहां उसे मिलने जैक आता है। तब वो उसे सच बताते हुए कहता है कि मैं मरे हुए लोगों से बात नहीं करता हूँ, बल्कि मैं उन लोगों को मुक्ति दिलाने की कोशिश करता हूँ जो अपनी जिंदगी ठीक से नहीं जी रहे होते हैं। यहाँ एलियट की बातों से हम समझ पाते हैं कि वो एक सीरियल किलर है जो कि उन लोगों को मारता है जो कि अपनी जिंदगी से बहुत दुखी होते हैं। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि उस रात जब एना रोते हुए घर जा रही थी तब उसके पीछे एक व्हाइट वैन थी जिसमें एलियट था और उसने एना का एक्सीडेंट करवाया था। उसके बाद उसने एना को एक दवाई दी जिससे उसकी पल्स बहुत ही स्लो हो गई और डॉक्टर ने उसे मरा हुआ घोषित कर दिया। इसी तरह एलियट ने और भी कई सारे लोगों की जान ली थी। वहीं जैक भी पूरी तरह से उसकी बातों में आ गया था। जब एलियट एना को पूरी तरह से फ्यूनरल के लिए तैयार करता है तब एना उसे शीशा मांगती है ताकि वो आखिरी बार अपने आप को देख सके। जिसके बाद एलियट उसे शीशे का एक छोटा सा हिस्सा देता है जिसमें एना अपने सांसों का निशान देख लेती है और समझ जाती है कि वो मरी हुई नहीं है। लेकिन इससे पहले कि वो कुछ कर पाती एलियट उसे बेहोशी की दवा देकर बेहोश कर देता है। जिसके बाद वो एना को फ्यूनरल के लिए भेजता है, जहां पॉल एना को उसी अंगूठी को पहना देता है जो उसने उसके लिए खरीदी थी। यहाँ पॉल एना की बॉडी में कुछ मूवमेंट देखता है पर उसे अपना वहम मानकर नजरअंदाज कर देता है। ये चीज एलियट भी नोटिस करता है, इसीलिए वो जल्दी से एना की कॉफिन को बंद करके दफना देता है।